हेलो वंदे मातरम स्टूडेंट्स, आज हम लर्न करेंगे ईवीएस में चैप्टर नंबर 16 जिसका नाम है अ बिजी मंथ। तो ये एक लेटर टाइप का चैप्टर है जहाँ पे कैसे स्टूडेंट्स को अ, किसी ने लेटर लिखा हो और उस लेटर के हिसाब से हमें इस चैप्टर में बहुत सारे बर्ड्स की इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी है और उसके बारे में लर्न करना है। ओके, उनके नेस्ट्स के बारे में, उनकी कुछ लाक्षणिकता है उनके बारे में। और ये सारे बर्ड्स आपने कभी ना कभी देखे होंगे, अगर कुछ नए हैं तो आपको उसके बारे में इंफॉर्मेशन भी लेनी है अपने हिसाब से। ओके, तो चैप्टर शुरू करते हैं। सो, यहाँ पे पहले तो जैसे कि लेटर में एड्रेस लिखा हुआ होता है, इसी तरीके से यहाँ पे एड्रेस लिखा है बाल मंदिर भावनगर 13 अप्रैल 1936, यानी कि बाल मंदिर भावनगर 13 अप्रैल 1936 इस डेट को लेटर लिखा गया है। किसको लिखा गया है? बाल मंदिर। बाल मंदिर यानी कि जो छोटे बच्चे होते हैं, senior KG, junior KG, nursery, वो सारे। और कहाँ पे? भावनगर पे। तो चैप्टर में क्या है वो हम, लेटर में क्या है वो हम लर्न करेंगे। Okay, dear children, it is three o'clock in the afternoon, यानी कि मेरे प्यारे बच्चों वो कौन सा समय था? दोपहर के तीन बजे थे। There are no clouds in the sky, the sun is burning hot. आसमान में कोई भी बादल नहीं थे और सन बहुत ही जल रहा था, यानी कि गर्मी बहुत ही हो रही थी। The sparrow, doves and sunbirds have started walking in the pairs as they prepare to make their nest. अभी स्पेरो, डव, सनबर्ड ये सब अपनी पैर में अब कुछ काम करना शुरू कर रहे थे और वो काम क्या था? अपना घर बनाना, यानी कि अपना नेस्ट बनाना। Some of bird have already made their nest. कुछ बर्ड ने ऑलरेडी अपने नेस्ट बना के रखे थे। Some bird of the nest the eggs have hatch. कुछ बर्ड्स जो थे जिसके आ, कुछ उसके नेस्ट थे वहां पे उसके एग्स भी थे। The parent bird are busy feeding the chicks and fledging with different kinds of insects and other things. अभी कुछ बर्ड्स तो थे जिसके छोटे छोटे बेबीज आ चुके थे, अंडे फूटने के बाद वो उसको फीडिंग कराने में, उसका ध्यान रखने में बिजी थे और साथ ही साथ उसको कुछ खाना खिलाना या तो फिर उसको किसी चीज से बचाना, उसको प्रोटेक्ट करना, ये सब कामों में बिजी रहते थे। क्योंकि हमें एक, एक इंफॉर्मेशन लेनी चाहिए यहाँ से कि आपको शायद पता होगा कि जब तक लाइक डव है तो उसका बेबी जो होता है वो जब तक उड़ना नहीं सीख जाता ना तब तक उसकी मदर जो होती है ना वो उसकी केयर करती है, तब तक उसके पास उसको रहना पड़ता है। In courtyard also there is a baby dove, there is another egg in the nest, it has not hatch yet. अभी कोर्टयार्ड में एक दूसरा बेबी डव था, यानी कि डव का छोटा सा बेबी था, दूसरा एक था लेकिन वो अभी तक फूटा नहीं था, उसमें से अभी अभी तक बेबी बाहर नहीं आया था।
नेक्स्ट पेज पे देखते हैं। On the way of Gopal Bhai house there are many stone along the road side. Gopal भाई के घर की ओर वहां पे कुछ आ, कोई पर्सन होगा जिसका नाम होगा गोपाल भाई, तो उनके घर की ओर एक रास्ता था जहां पे बहुत सारे स्टोन्स पड़े हुए थे। In the space between the stones an Indian robin has laid its eggs. यहाँ पे इसके बीच रास्ते में इंडियन रॉबिन जो था उन्होंने उसने अपना अंडा रखा था। बच्चू भाई show it me to me. Bachchu भाई ने उसको मुझे दिखाया कि देखो ये इसके एग्स है। I look throughout the binoculars, I saw that the nest was made of grass. अभी आ, मैंने क्या किया कि भाई मैंने देखा, मैंने मतलब यहाँ पे जो राइटर है, जो लेखक है, जिन्होंने ये लेटर लिखा है, उसके टुवर्ड्स में बात हो रही है कि जो लेखक है उन्होंने देखा कि जो उसका नेस्ट है ना वो ग्रास से बना हुआ है। On top there there were soft twigs, roots, wool, hair and cotton wool. और वो नेस्ट किससे बना हुआ था? कुछ ट्विंग्स से, roots, wool, hair, cotton wools, इन सबसे। This is so this is how the robin make its nest. अभी इससे पता चलता है कि ये इंडियन रॉबिन का ही नेस्ट है। What a soft and cosy home for its chicks. अभी इसका इस उसने अपने बच्चों के लिए कितना सॉफ्ट और कितना अच्छा स्मूथ सा घर बनाया है, क्योंकि उसने घर बनाने में twigs, roots, wool, hair and cotton wool का यूज किया है, जो कि टच करने में सॉफ्ट होते हैं। Robin is not like the crow. Robin जो होती है वो क्रो की तरह नहीं होता है। A crow's nest is made of all kinds of things, even pieces of wire and wood. अभी क्रो जो होता है ना उसका नेस्ट कितना होता है कि लाइक उसमें वायर है, कोई भी चीज है, धागा होता है, कोई भी स्टिक्स होती है, कागज होते हैं, वायर, वुड, इन सबसे उसका नेस्ट बना हुआ होता है। लेकिन उसका नेस्ट बनने के बाद भी वो बहुत ही डर्टी लगता है। लेकिन इंडियन रॉबिन का नेस्ट बहुत ही सॉफ्ट एंड कोजी था। I saw baby bird in the robin's nest. अभी जो यहाँ पे राइटर है उन्होंने रॉबिन के नेस्ट में एक बेबी बर्ड को देखा। It was sitting with its beak wide open. उसकी जो चोंच थी उसको ऐसे बहुत ऐसे खोल के वो बैठा हुआ था। The mouth was red from inside. उसका मुंह जो है वो अंदर से रेड था। In a little while robin flew to the nest and put something in chicks open beak, maybe a few small insects. थोड़ी ही देर में यहाँ पे इंडियन रॉबिन जो है यानी कि उसकी मदर जो है वो आई, उसने उसकी कुछ उसकी मुंह के अंदर डाला। तो लेखक कैसा लगता है कि राइटर जो है उनको ऐसा फील हुआ कि शायद उसने उसको कुछ खिलाया, जैसे कि कोई स्मॉल इंसेक्ट्स हो। By then it was evening, the robin settle down with its chick. और शाम को वो अपने बच्चे के साथ अपने नेस्ट में बैठ गई।
अभी ये है कि जो छोटे चिक्स होते हैं ना, जो किसी, जो कोई भी बर्ड्स के छोटे छोटे बेबीज होते हैं, वो हमारी तरह तो नहीं होते ना कि भी कुछ भी पी ले, कुछ भी खा ले, जब तक टीथ नहीं आते तब तक किसी छोटे बच्चों को मम्मी खिलाती है कुछ क्रश करके या तो फिर कुछ जूस बना के मिल्क देती है। उसी तरह के बर्ड्स के जो बेबीज होते हैं ना, पहले बर्ड्स जो होता है ना, उसकी मदर जो होती है वो अपने मुंह में कुछ खाती है, उसको थोड़ा सा सॉफ्ट करके फिर उसको अपने बेबी के मुंह में ऐसे ही डाल देती है ताकि वो निगल जाए। तब क्योंकि वो उसका भी हमारी तरह होता है कि आ, कुछ समय तक वो खुद से च्युइंग नहीं कर सकते, उसके पास इतनी कैपेबिलिटी नहीं होती है। जैसे जैसे वो बड़े होते हैं वैसे वैसे सब सीखते हैं। Okay, you know that the koel sings sweetly. कोयल, हम सबको पता है कि कोयल बहुत ही सुहाना गाती है। Do you know that this bird does not make its own nest? क्या आपको पता है कोयल कभी अपना खुद का नेस्ट नहीं बता, बनाती है। It lays its eggs in a crow's nest. वो अपने अंडे क्रो के नेस्ट में लगा देती है। The crow hatches them along with its own eggs. Crow जो होता है वो जैसे अपने बेबीज का ख्याल रखता है, अपने अंडों का ख्याल रखता है, ऐसे ही कोयल के अंडों का भी ख्याल रखता है। There is small tree nearby. वहां पे तीन कुछ नियर बाय कुछ छोटे छोटे तीन चीज थे। It is a nest hanging from its branch. वहां पे उसने देखा कि जो नेस्ट है वो ब्रांच के ऊपर लटक रहा है। Birds are so wonderfully different. Birds जो होते हैं वो बहुत ही वंडरफुल होते हैं, यानी कि अद्भुत होते हैं और एक दूसरे से एकदम अलग होते हैं। The crow builds its nest height up on a tree. Crow जो अपना नेस्ट बनाता है ना वो ट्री के एकदम हाइट पे बनाता है। The dove makes its nest among the thorns of cactus plants और मेहंदी हेज। क्रो जो होता है ना वो कैक्टस प्लांट्स के जो कांटे होते हैं, मेहंदी के लीव्स या तो फिर कुछ होता है मटेरियल, उससे बनाता है अपना nest. The sparrow can be found in and around our own house. Sparrow जो होती है ना वो हमारे घर में कहीं में कहीं बनाती है, जैसे कि वॉच के पीछे, किसी भी फ्रेम के पीछे पीओपीज की डिजाइन होती है, उसके अंदर घर में कहीं पे भी हॉल होता है, वहां पे हॉल मतलब वो हॉल मतलब जो ड्राइंग वो रूम वाला हॉल नहीं, बड़ा सा आगे जिसमें सोफाज एंड ऑल that होता है, दीवारों में कहीं पे कोई छेद होता है, यानी कि सब बड़ा जो स्पेस होती है ना वो वाला hole. It makes its nest anywhere on top of cupboard, behind a mirror, on a ledge. जैसे कि वो कहीं भी, भी अपना स्पेरो जो होती है ना कहीं पे भी अपना नेस्ट बना लेती है, कबर्ड के ऊपर, मिरर के पीछे और कहीं पे भी। नेक्स्ट पेज पे देखते हैं। Dove also make the nest like this. Dove भी अपने नेस्ट इसी तरीके से बनाते हैं। Often they make nest in old और डेजर्टेड बिल्डिंग्स. वो अपने नेस्ट कुछ पुरानी और जो खंडेर जैसी बिल्डिंग्स होती है उसके अंदर भी बनाते हैं। The barbet और coppersmith bird can be heard in summer with its tuck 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 call.
जो बाबेट्स होती है या तो फिर कोपरस्मिथ्स होता है, उसकी आवाज हमें समर में सुनाई देती है, जैसे कि टक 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 ऐसी कुछ हमें आवाज सुनाई देती है। It makes its nest in a hole in a tree trunk. वो अपना घर कहाँ पे बनाते हैं? तो ट्री का जो ट्रंक होता है, यानी कि उसका जो गुजराती में हम बोलते हैं थड़ होता है, वो ज्यादा सा लाइक यहाँ पे I can show you this kind of, यहाँ पे ऐसे जब उसकी ट्री होता है तो यहाँ पे देखो उसके आ, उस यहाँ यहाँ पे छेद करके वो अपना हाउस बनाते हैं, इसलिए उसको टक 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 इसको काटने से उसकी ऐसी आवाज आती है। And the tailor bird use its sharp beak to stitch together two leaves on a bush. जो टेलर बर्ड्स होते हैं ना, पहले तो टेलर हम किसको बोलते हैं, जो कपड़े सीते हैं उसको, राइट। उसी तरीके से जो टेलर बर्ड होता है ना, वो क्या करता है पता है, अपने घर, अपने नेस्ट को ऐसे स्टिच करके बनाता है। दो ऐसे बड़े बड़े लीव्स लेता है, उसको एक दूसरे के साथ ऐसे स्टिच करता है और अपना हाउस बनाता है, इसलिए उसको टेलर बर्ड कहते हैं। उसको हमारी रूटीन लैंग्वेज में, जैसे कि गाँव की भाषा में उसको बोलते हैं दर्जीड़ो। ओके, तो ये तो शायद आपने नहीं देखा होगा, लेकिन आप गांव पे जाते हो या तो फिर कोई ऐसी जगह पे आप इसका नेस्ट भी अगर देख लेंगे ना, तो आपको पता चल जाएगा ये श्योर टेलर बर्ड का ही नेस्ट है। It lays eggs in the fold of leaf that is made. This is its nest. अभी यहाँ पे जैसे कि वो अप, अपने एग्स कहाँ पे रखता है, इस तरीके से नेस्ट लीव से जो अपना नेस्ट बनाता है ना, वहां पे अपने एग्स को सेफ रखता है और ये है उसका nest. Next one is, next paragraph देखेंगे। The sunbird makes a nest that hangs from the branch of a small tree or bush. अभी सनबर्ड क्या करता है, उसका जो नेस्ट होता है ना, वो ट्री के ऊपर लटकते हुए होता है या तो फिर किसी लटकती हुई ब्रांच या तो फिर छोटे से ट्री के अदरवाइज झाड़ियों में अपना नेस्ट बनाता है। The same evening we saw sunbird's nest. उसी रात हमने सनबर्ड का नेस्ट देखा। Can you guess what is the nest is made of? क्या गेस कर सकते हो कि नेस्ट किससे बना होगा? ऑब्वियसली अगर उसने ट्री के ऊपर कोई बर्ड नेस्ट बनाता है, राइट, तो उसमें ट्विंग्स का, लीव्स का, ऐसे सारी चीजों का यूज किया होगा। तो हम देखते हैं, the nest is hair, grass, thin twig, dry leaves, cotton wool, bits of tree bark, piece of cloth, rags and even spiders cobweb. अभी ये सारी चीजों से उसका नेस्ट बना हुआ था। स्पाइडर कॉब वेब यानी कि नेस्ट बनाने के बाद वहां पे अगर स्पाइडर्स होगी तो उन्होंने अपना वेब्स बनाया हुआ होगा, इसलिए उसको ऐसा दिखाई दिया होगा कि वहां पे स्पाइडर कॉप्स वेब्स भी अवेलेबल है। और कई जगह पे अवेलेबल्स होते हैं, जैसे कि घर में होते हैं, अगर घर में ना हो तो आप पार्किंग में देखोगे अपने सोसाइटीज के ट्रीज के ऊपर भी स्पाइडर कॉब वेब्स अवेलेबल्स होते हैं, क्योंकि वो भी उसका एक हाउस है, स्पाइडर का वेब भी उसका एक हाउस है, इसलिए वो भी दिखाई देता है।
When I looked throughout the binoculars, I could see a chick in the nest. अभी जब हमने देखा कि भाई एक छोटा सा बेबी इसके नेस्ट के अंदर था। It was sitting near the small opening in the nest. वो उसका जो ओपनिंग होता है नेस्ट का, वहां पे हमने देखा था कि भाई वो किसी की किसी का अगर वेट कर रहा हो ना, ऐसा लग रहा था। It was waiting for its mother to bring some food. वो अपनी मम्मी का वेट कर रहा था कि भाई उसकी मम्मी कुछ फूड लेके आए। What else can it do? Just eat and sleep. वो क्या करते हैं बर्ड्स, क्या करते होंगे आप सोचो तो। क्या उसको स्कूल जाना होता है? नहीं। होमवर्क्स नहीं करते, कुछ काम नहीं करते, घर का भी कुछ काम नहीं होता। ऐसा भी नहीं होता कि चलो भाई इतने बज गए, हमें जल्दी से खाना बनाना है, आज हम डिनर के लिए बाहर जाएंगे। हमारी तरह उनकी लाइफ नहीं होती है। वो सिर्फ खाते हैं और सो जाते हैं, बस इतना ही उनका काम होता है और कुछ काम बर्ड्स नहीं करते हैं। Do you know about weaver bird? The male weaver bird makes a beautiful woven nest. The female look at all the nests and chooses the one that she likes the best and decide in which to lay her eggs. Weaver birds जो होते हैं वो क्या करते हैं कि वेवर बर्ड्स में जो मेल बर्ड्स होता है ना, वो बहुत सारे नेस्ट बनाता है और जो फीमेल होती है ना, फीमेल वेवर बर्ड, वो डिसाइड करती है कि उसको कौन सा नेस्ट अच्छा लगा। जो हमारी तरह हमें कुछ नया घर लेना होता है तो हमारे फादर बहुत सारी जगह पे घर ढूंढते हैं। फिर फैमिली में मदर है, ग्रैंड मदर, कोई भी सारी पूरी फैमिली जाती है देखने। अगर जहीं जहाँ कहीं भी, भी अच्छा लगता है तो हम वहां पे रहने चले जाते हैं, राइट। इसी तरीके से वेवर बर्ड भी ऐसा करते हैं। Then after weaver female bird जो होती है ना, वो डिसाइड करती है कि वो कौन से नेस्ट में रहना चाहती है और वहीं पे अपने अंडे देती है। तो आज हमें इतना ही लर्न करना है बर्ड्स के बारे में। जो कोई भी बर्ड्स आपको नए लगे तो उसके बारे में आप अदर इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हो, क्योंकि ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज है बर्ड्स के बारे में देखना, उसकी हैबिट्स के बारे में देखना। Okay, so next portion next video से लर्न करेंगे। वंदे मातरम।